In male category, the first prize goes to कैसर रह्मान, Government Model Boys High Secondary School हंद्वारा कुपवारा पहला स्थान हासिल किया था। उस प्रतियोगीता में कश्मीर के नो जिलों के चात्र चात्रें शामिल हुए थे। Boys High Secondary School हंद्वारा के प्रिंसिपल रफीक एहमद मीर, टीचर्स और स्कूल प्रबंदर ने कैसर रह्मान को बदाई दी और उनके आगे के भविश्य के लिए उन्हें शुब कामनाई भी दी। इरिंग्स तो इसका जो बैंगरांड है वो शुब कर्षेजनेट से लिया है मैंने जो कि वन गाउग ने बनाई थी और ये जॉनस वर्मीर ने बनाई थी तो यह मने दो पैंटिंग्स को कंबाइंड किया था तो इस जो पैंटिंग है इसका नाम है गरल विद आ पर्ल क्योंकि जो आर्टिस था जॉमन वर्म ने इस पैंटिंग को अधूरा चोड़ा ता की उस ने कानुम में चेट नहीं रखा था इस पियरिंग को तो कहा जाता है उस collar इस नहीं रखा मैं बस अपने पैरेंट्स और टीचर्स का सुलिया अदा करना चाहता हूं सबसे पहले कि जनों ने मुझे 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 इतना मौका दिये इसका क्योंकि मेरे सारी हलफ थी मुझे मेरे पैरेंट्स और मेरे टीचर्स ने की है मतलब जो भी मतलब इसका रीजन है मतलब मुझे जो मोटिवेशन मिली मुझे पैरेंट्स और टीचर्स के वज़े से मिली इवन कि जब मैं मुझे जमूर में था तो मुझे नहीं लगता मेरी सेलेक्शन होगी तो मैंने प्रिसल सर्चा काल की थी सासे पहले तो उन्होंने का था कि आपको सेलेक्शन के लिए जरूरी नहीं है मतलब आप वहां पो तक पहुँच गए तो यही आपके लिए सासे बड़ी बात है तो मतलब उन्होंने मुझे उस टाइम भी मोटिवेट कि और फिर्दम मैं रिजल्ट आया तो मुझे बहुत खुशी हुई मतलब मुझे इस बात की खुश नहीं हूए कि मैंने ट्रोफी ले ली मैं मैंने आया मनलब यहां मने मनम मेन आम मिला इस बात खुश हुई कि मेरे टीचर्स खुश होगे हैं मेरे पेरन्ट्स होंगे इस लिए शोख कम से तो फिर पड़ाई पर काफी असर पड़ा तो लोग बेकार थे गर पर और इंटरनेट भी उस ताइम टूजी चल रहा था तो मैं बहुत ज़्यादा परिशन था कि गर पर ऐसे बेकार बेट थे तो घर बनोंने फोन भी दे थे चलाने के रिए आनलाइन क्लास तो अतना कुछ खास नहीं था उस टाहर उस ताइम पर इंटरनेट प्राइम भी थी तो मैं नहीं नहीं कि कैशें हिना some things better नहीं तो मैंने सोचा है मIं कराफ्टिंग, पैपर क्राफ्टिंग केज़ेग्राइप, केटिंग, स्केशिंग, पैंटिंग, इन पर काम शूरू किया तो तब हम इनको शूरू किया था है, फिर नाइनध टेर कम्प्लीट ऐक साल दिया, जब टेंट में चड़ा, तो मैंना सुचा कि कि अब टेंट हो गय कि आपने जो स्टार्ट किया है उसको आगे बढ़ा क्योंकि उसको मत चुआ दूरा छोड़ो तो फिर मैंने तब से कंट्यूनिय किया है पढ़ाई के साथ साथ भी मालब पढ़ाई मैं मेडिकल स्टुडेंट हूँ इसके मालब इसके मेरा मालब आर्ट कोई लिना देना नही अगर आपका सपना कोई सरकारी नौकरी का है और अभी तक नहीं हुआ है सफल तो देर किस बात की आज ही जोईन करें केरिर अड़ा जमू जमू कश्मीर का एक ऐसा इंसिचूट जो बच्चों के उजवर भविश्यक ले लगातार फ्री कोचिंग मोहया करवा रहे हैं जो के सपना है सरकारी नौकरी का तो हमारा पता है केरिर अड़ा जमू गुर्द्वारा रोड ओपोजिट डॉक्टर दारा सिंख लिनिक रिहारी चुंगी जमू